हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं महारावण सीरीज की तीसरी कॉमिक्स कालकूट, जो कि दिव्यास्त्र से नेक्स्ट है। चलिए शुरू करते हैं। Kaalkoot Bhaukal. पृथ्वी जिस पर मौजूद प्राणी जगत में सबसे श्रेष्ठ है मनुष्य, लेकिन करोड़ों की जनसंख्या में मौजूद मनुष्यों में कोई एकाध मनुष्य श्रेष्ठ होता है और वो श्रेष्ठ बनता है अपने अदम्य साहस, विलक्षण बुद्धि, उत्कृष्ट कार्यकुशलता और अपने उत्तम व्यवहार से। हमें प्रसन्नता है कि दिव्यास्त्र सौंपने के लिए हमने एक उचित मनुष्य का चुनाव किया और ये सभी गुण भोकाल में कूट कूट कर भरे हुए हैं। उसने अपनी अद्भुत क्षमताओं की मदद से स्वयं को श्रेष्ठ मनुष्य सिद्ध करा, इसलिए देवताओं ने इसे सौंपे हैं दिव्यास्त्र। दिव्यास्त्रों की मदद से यह अवश्य ही पृथ्वी को पाप के अवतार से मुक्ति दिलाएगा। इसकी सफलता निश्चित है। हम सबका आशीर्वाद है इसके साथ है। भोकाल नाम की अपनी जिस उपलब्धि पर जहां देवता प्रसन्न थे, वहीं कहीं क्रोध का तूफान उठ खड़ा हुआ था। गई गई, और वो तूफान उठा था उस पर्वत के जागने से जो वास्तव में कालकूट नामक राक्षस के विशालकाय पर्वतकार शरीर का ही एक अंग था। गड़ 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 फट पड़ा कालकूट के क्रोध का ज्वालामुखी। किसने किसने मेरी तपस्या भंग की? किसने मुझे तप निद्रा से जगाया? मेरी काली शक्तियों आओ, मेरे पास आओ, मेरी शक्तियों, और बताओ मुझे किसके प्रताप से डोल उठा है मेरी अति महत्वपूर्ण तपस्या का सिंहासन। अगले ही क्षण तेज चीख पुकारों और अन्य विभिन्न तरह की डरावनी आवाज़ों से वातावरण गूंज उठा। ई आ ई ई ई आऊ। कुछ ही क्षणों में एकदम पहले जैसी ही शांति छा गई और वह शांति इस बात की द्योतक थी कि कालकूट की काली शैतानी शक्तियाँ उसके पास पहुंच गई थी, जिनकी वजह से तुरंत ही हवा में एक गोल दर्पण प्रकट हुआ और उसमें नजर आया भोकाल। यह तो भोकाल है। निश्चय ही इसका उद्देश्य मुझ तक पहुंचना और मुझे समाप्त करने का प्रयास करना है। तभी मेरी तपस्या भंग हुई, तभी मेरी तप निद्रा टूटी। लेकिन भोकाल का जो उद्देश्य है वह उसे कभी पूरा नहीं कर पाएगा। उसके साथ ही इस दुनिया से कूच कर जाएगा भोकाल नाम का वह कीड़ा। कालकूट के क्रोध की अधिकता से एक बार फिर कांप उठी थी धरती।
जिसने पास ही स्थित भीलों के इस कबीले में खलबली मचा दी। उफ, पृथ्वी का यह कंपन, पृथ्वी के इस कंपन का तात्पर्य है इस वन में मौजूद हम जैसे सैकड़ों कबीलों का विनाश। हम पर तबाही के बादल मंडराने लगे हैं, क्योंकि जाग उठा है कालकूट। जागते ही उस राक्षस को चाहिए होता है ढेर सारा भोजन, और उसके भोजन में मुख्य होता है सैकड़ों मनुष्यों का मांस, जो उसे हम भीलों के रूप में मिलेगा। कुछ ही देर में कालकूट के सेवक राक्षस पूरे जंगल में हम भीलों का शिकार करते नजर आएंगे। कालकूट के प्रकोप से क्या हम बच नहीं सकते बाबा? क्या कोई हमारी मदद नहीं कर सकता? नहीं, क्योंकि कालकूट के प्रकोप के आगे देवता भी नहीं ठहर पाते। वर्षों से ऐसा ही चलता आया है। हमारी मदद करने ना कोई आया है और ना आएगा। जो वर्षों से नहीं हुआ था वह आज होने वाला था, क्योंकि आज पास ही मौजूद था वह महाबली। पाप के अवतार को समाप्त करने में निकल तो पड़ा, लेकिन मुझे अभी तक यह नहीं पता कि वह मुझे मिलेगा कहाँ, कहाँ होगी मेरी उससे मुठभेड़। भोकाल के चेहरे पर नजर आने लगे दृढ़ता के भाव। इस पूरे ब्रह्मांड में कहीं तो मिलेगा वह। जब तक मैं उसे खोजकर समाप्त नहीं कर डालूंगा तब तक मेरी खोज जारी रहेगी। ओहो, अचानक चीहुक उठा भोकाल, क्योंकि नीचे उसे दिखाई दे रहा था चौंका देने वाला दृश्य। वह भयंकर प्राणी अपनी नाक से हवा का तेज तूफान छोड़कर वृद्ध को उसमें उड़ा देने का प्रयास कर रहा है। वह वृद्ध को गहरी खाई में गिराना चाहता है और वह सफल भी हो जाएगा, अगर मैंने तुरंत ही वृद्ध को ना बचाया तो। अपने शिकार के हाथ से निकल जाने से उस भयंकर प्राणी का जो क्रोध भड़का, उसे उसने तुरंत ही भोकाल पर उगल दिया। उफ, बड़ी तेजी से पवन उगलते हैं इसके नथुने। आप जरा यहाँ रुकिए बाबा, मैं उससे निपटता हूँ। भोकाल ने वृद्ध को एक सुरक्षित सुरक्षित स्थान पर छोड़ा और परले दूत के सामने आ खड़ा हुआ। अब दिखा कितनी तेजी है तुझ में और तेरे तूफान में। यही नथुने उगल रहे हैं ना तूफान, ले इन्हें बंद किए देता हूँ और बंद किए देता हूँ तेरे जीवन को मौत की कैद में। प्रहारा की मदद से उस भयंकर प्राणी को मृत्यु देकर भोकाल उस वृद्ध की तरफ पलटा। आप कौन है बाबा, और यहाँ इस भयंकर प्राणी के चंगुल में कैसे आ फंसे? हमारा नाम पवनाचार्य है महाबली। इस वन से होकर देशाटन को निकल रहे थे कि अचानक उस भयंकर प्राणी ने हम पर आक्रमण करके हमें दबोच लिया।
तुमने सही समय पर पहुंचकर हमें बचा लिया, परंतु तुम कौन हो वीर? तुम्हारे चेहरे की दृढ़ता और आंखों में बसी कठोरता बता रही है कि तुम अपने किसी उद्देश्य को सफल करने निकले हो। क्या हम तुम्हारी कोई सहायता कर सकते हैं? मैं भोकाल हूँ बाबा, और मैं जिस उद्देश्य के लिए निकला हूँ उसे उसे आप जानकर क्या करेंगे? कोई युवा वीर होता तो मैं उसे अपना उद्देश्य जरूर बताता। भोकाल की बात पर वृद्ध के अधरों पर खेलती मुस्कान और गहरी हो गई। सही कहा महाबली, वास्तव में हम तुम्हारा उद्देश्य जानने लायक नहीं है, लेकिन क्या हम पर एक उपकार और करोगे? वो दूर नीले शिखर वाले पर्वत तक छोड़ दोगे मुझे? वहां तो मैं आपको कुछ ही पलों में पहुंचा दूंगा। आइए। भोकाल वृद्ध को लेकर तुरंत ही हवा में लहरा उठा। नीचे घटती उस घटना से बेखबर जिस पर वृद्ध की पूरी नजर थी। भोकाल उस वृद्ध को लेकर उड़ा तो सही, परंतु काफी देर उड़ने के पश्चात भी वृद्ध को उसके गंतव्य तक नहीं पहुंचा सका। आश्चर्य है, नीले शिखर वाले जिस पर्वत को मैं एकदम पास समझ रहा था वह दूर और दूर होता जा रहा है। इतनी देर उड़ते रहने के पश्चात भी वह शिखर उतना ही दूर दिख रहा है जितना पहले था। कैसे हो रहा है ऐसा? सवालों के भंवर में खोने की बजाय अगर भोकाल वृद्ध के चेहरे पर नाचती वह शरारती मुस्कान देख लेता तो सब कुछ पलक झपकते ही समझ जाता। आखिर भोकाल के दिमाग ने सूंघ ही ली उस शरारत की गंध। ओह, मैं अपने दम में भरा उड़ा चला जा रहा हूँ और इस भ्रम जाल को समझ नहीं पाया। उसने अपने उड़ने की दिशा बदलकर जमीन की तरफ रुख किया और उसने वृद्ध को उतारकर उसके पैर थाम लिए। महापुरुष, आप मुझे बताइए कि आप यह भ्रम फैलाकर मुझे क्या शिक्षा देना चाहते हैं? नहीं महाबली, यह मायाजाल तुम्हारे अहंकार का है, तुम्हारे दंभ का है, जो तुम्हें तुम्हारी दिशा से भटका रहा है। बिना अनुभव के शक्ति दिशाहीन होती है। मेरे पास अनुभव है और तुम्हारे पास शक्ति। तुमने मेरी सहायता की है, इसीलिए मैं तुम्हारी तुम्हारा मार्गदर्शन करना चाहता हूँ। भोकाल की आंखों में नजर आने लगा था ज्ञान का प्रकाश। इसी बीच पास ही स्थित भीलों के एक कबीले में उधर से वे बड़े बड़े पहाड़ी फल कैसे हैं जो हमारी तरफ ही लुढ़कते आ रहे हैं। पर्वत के ऊपर इतने बड़े बड़े फल होते हैं, ये तो मैंने आज ही देखा है। सभी संशय में खड़े रहे, कहीं कुछ और चीज ना हो, और लुढ़कते हुए सभी पहाड़ी फल उनके पास आकर रुके। हैरत से उन फलों को देखती प्रत्येक आंखें अचानक भय की अधिकता से फटती चली गई, क्योंकि उन आंखों के सामने मौजूद कांटेदार फल एक अद्भुत रूप धारण कर रहे थे। ओह, ये फल तो राक्षसों का रूप धारण कर रहे हैं। कालकूट के राक्षस हैं ये। इनसे बचो, भागो। भागकर तुम कहीं नहीं जा सकते, क्योंकि तुम्हें हमारे साथ चलना है। थू थू थू। स्वामी कालकूट के भोजन के लिए राक्षसों के मुंह से निकला वह लिजलिजा पदार्थ दूसरे ही क्षण मकड़ी के मजबूत जालों की तरह भागने वालों से लिपटता चला गया। आह, ओह, बचाओ! एक भी बचकर ना भाग सका। सभी को बंदी बना चुके थे राक्षस। हा हा हा, हमने कहा था ना कि तुम में से एक भी बचकर नहीं भाग पाएगा। बचाओ बचाओ। हा हा हा। वातावरण बंदियों की चीखों और बंदी बनाने वालों के ठाकों से गूंज रहा था। तभी उन पर हावी होती चली गई वह सिंह गर्जना, तुम में से भी कोई यहां से बचकर नहीं निकल पाएगा। इसी स्थान को तुम्हारे लिए शमशान बना दूंगा मैं। अभी यहीं तुम सब के सब शव पड़े नजर आएंगे, लेकिन तेरा तो हम यहाँ शव भी पड़ा नजर नहीं आने देंगे। चीर फाड़ कर खा जाएंगे हम उसे। ओह सक, मेरी कातिल चोटी से बचकर तू कहीं नहीं भाग सकता। भागते कायर हैं हम जैसे तो अवसर की तलाश में रहते हैं और जैसे ही अवसर मिलता है हम अपना वार कर देते हैं और शत्रु को फिर कोई वार करने लायक नहीं छोड़ते। आह, एक राक्षस से निपटने के साथ ही भोकाल ने औरों से अपने आप को बचाया भी। उफ, इनके मुंह से निकला यह चिपचिपा पदार्थ अगर मेरे ऊपर पड़ जाता तो मैं हिलने डुलने लायक भी नहीं रहता। बहुत गंद उगलते हैं तुम्हारे थोपड़े, ये टूट जाए तो अच्छा है। आह आह, तू यहां से बचकर नहीं जा पाएगा। बचकर तो मैं जाना भी नहीं चाहता, क्योंकि अगर मैं चला गया तो तुम्हें मौत कौन देगा? तुम्हें नेस्ता नबूद कौन करेगा? तुम्हारे लहू से यहाँ की धरा को लाल कौन करेगा? क्रोध के जुनून में भोकाल राक्षसों का संहार करने में व्यस्त था। सब कुछ भूलकर पीछे से यह भारी चट्टान ठीक उसके सिर पर गिरेगी और उसकी जीवन लीला समाप्त कर देगी। वीरों पर पीछे से प्रहार करने वाले हमें पसंद नहीं, इसलिए जाओ, जाकर आकाश की सैर करो। भारी चट्टान के साथ उस भारी भरकम राक्षस को उस वृद्ध ने तिनके के समान उठाकर फेंक दिया था। अपने शत्रुओं को मौत के घाट उतारता भूकाल अगर वृद्ध के इस कारनामे को देख लेता तो भौचक्का रह जाता।
शीघ्र ही विजय हासिल करके रुके भोकाल के हाथ। वाह, तुमने सिद्ध कर दिया कि तुम वास्तव में ही महाबली हो। धन्यवाद बाबा। तभी भीलों में गूंज उठा वह जय जयकार, देवता भोकाल की जय। मैं देवता? दूसरे ही क्षण सभी भील भोकाल के सामने नतमस्तक होते चले गए। आपने महाराक्षस कालकूट से हम सबके प्राण बचाए हैं। आप हमारे देवता हैं महाबली। महाराक्षस कालकूट, कौन है यह? तुम्हारा लक्ष्य। अवाक भोकाल वृद्ध को देखता रह गया, जबकि वृद्ध के कंठ से गूंजा वही धीर गंभीर स्वर, हाँ महाबली, महाराक्षस कालकूट ही तुम्हारा लक्ष्य है। वह भी एक पाप का अवतार है जिनके लिए तुम्हें दिव्यास्त्र मिले हैं। उसका संहार करके ही तुम पृथ्वी को पाप के बोझ से मुक्त करवा पाओगे। अगर ऐसा है बाबा तो समझ लो कालकूट के दिन पूरे हो गए, भर गया उसके पाप का घड़ा। जल्द ही उसे काल के गाल में पहुंचाकर ही दम लूंगा मैं। हमें तुम्हारे बाहुबल, तुम्हारी क्षमता पर संदेह नहीं है महाबली, परंतु फिर भी हम तुम्हें इस बात से सचेत कर देना चाहते हैं कि कालकूट कोई साधारण राक्षस नहीं है। सैकड़ों काली और विध्वंसकारी शक्तियों का स्वामी है वह, और ये सब शक्तियां उसने सैकड़ों तपस्या करके प्राप्त की है। लगातार तपस्या करके देवताओं को प्रसन्न करना और उनसे अपने मनचाहे वरदान प्राप्त करना ही उसका प्रमुख कार्य है। उन्हीं वरदानों के बल पर उसने अपने आप को एक विशालकाय पर्वत के रूप में ढाल लिया है। उसी रूप में वह अपनी सारी काली शक्तियां अपने साथ रखता है, जिनकी बदौलत वह अपना कद भी बढ़ा लेता है और घटा भी लेता है। अपनी उन्हीं शक्तियों से वह संपूर्ण विश्व को अपनी उंगलियों पर नचा रहा है। वह अपना कद बढ़ाकर बादलों को रोक लेता है और फिर अपनी इच्छा से उनका प्रयोग करता है। कहीं मूसलाधार वर्षा करवाकर भीषण तबाही मचवाता है तो कहीं एक बूंद पानी न भेजकर भयंकर अकाल पड़वाता है। कहीं बादलों से सूर्य को ढकवाकर कड़ाके की सर्दी करवाता है तो कहीं बादलों को लंबे समय तक सूर्य से दूर रखकर भीषण गर्मी करवाता है। संपूर्ण पृथ्वी के राज्य कालकूट के इस प्रकोप से त्रस्त है और उसका हर आदेश मानने को विवश है। वे वही करते हैं जो कालकूट चाहता है। उसे समाप्त करने का प्रयत्न भी किया हो।